सब्सक्राइब एक और समर की रेसिपी के साथ थाजिर हूँ एक और नहीं रेसिपी आप लोगों के लेकर आई हूँ वाटर मेलन डिलाइट बनाने जा रही हूँ तरबूस का जूस कहने बहुत जबरदस बहुत डिलिशिस बनता है और समर में तो भी यह बेस्ट है गर्मी के एसास को कम करता है रमजान भी आपको पता है कि आने वाले हैं तो रमजानों में भी हम लोगों को डिफरेंट जूस बनाते हैं इसलिए यह रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ यह रेसिपी बनाने करीं जो चीजें हमें रिकॉाइट होंगी यह आप लोगों को नोट डाउन करवारी हूं इसको धोगों के मैंने रखा हुआ है यह बिल्कुल फूल के थिक हो गया है एक बड़े लेमन का जूस पंडेंस्ट मिल्क कॉमल हाफ तिन मिक्स फूरूट के चंक्स यह ऑप्शनल है यह मिक्स फूरूट का टेन आता है वह छोटा वाले एक ले लीजिएगा नहीं है यह नहीं दालना तो कोई मसला नहीं है लेकिन यह हम चंक्स थोड़े से अपने जूस में शामिल करेंगे इसमें बरफ बहुत ज्यादर डलती है यह देख सकते हैं यह बरफ है यह काफी सारी कॉन्टिटी में जाएगी और इसके लिए जो चीजे रिक्वाइड होंगे है किस तरह की चंदनी क्योंकि हम जूस करने के बाद च्छनेगे अब हम रेसिपी की चलते हैं इसको बनाने की चलते हैं ब्लैंडर का जग ले लिजि तो थोड़ा सा आट कीजिएगा इसको ब्लैंड करने के लें यह देखें मैंने इसका जैसी जूस बनाया तो थोड़ा सा कम हो गया अब इसमें यह बाकी का भी हम शामिल कर देंगे यह देखें बहुत अच्छी तरह से स्मूथ्ली यह बैंट हो गया अब आपने एक पतीली ले लेनी है और उसके अंदर यह चनना लगाने और इसको इस तरह से चाल लेना ताकि जितने भी बीज होंगे या जो कुछ भी होगा तो वह सब यह देखेंगे यह मैं बस थिक एक स्मूथी आ गई है अब इसको वापिस आप ब्लेंडरे में एड़ कर देंगे ठीक ही देखें मैंने तमाम जूस वापिस इसमी में शामिल कर दिया ठीक ही जूस से यार होगे अब इसमें आपनी कॉमल एड़ कर देना है तमाम इसी के अंदर और यह लैमन जूस भी इसी में शामिल कर देंगे अब अब इसको एक अपन कुमा लेंगे अब इसमें से थोड़ा सा कम करने ताकि यह एक अच्छा सा वो दे सके टेक्श्चर चीए मैंने कम कर दीए इसमें बरफ को जादा यूज है अब इसके अंदर हमने बहुत सारी बरफ शामिल कर देनी है काफी सारी बरफ शामिल करके इसको अच्छी तरह से ब्लैंड करेंगे तुबारा से बरफ डालके मैंने इसको बहुत अच्छी तरह गुमा लिया है बिल्कुल बरफ चूरा चूरा हो गई है अब इसके अंदर हमने तुक मलंगा थोड़ा से शामिल करके और इसको एक दफ़ा ब्लैंड करना ताकि वह जो ले से खत्म हो जाए है यह देखें बिल्कुल स्मूज सा ही हमारा तयार हो गया अब हम इसको सर्फ करते हैं ठीक इसमें आपने इतना ही निकालना है क्योंकि अगर जादा निकालेंगे तो फिर हम यह चंक्स नहीं डाल सकेंगे अब आपने इसमें थोड़े से तर्बूस के थोड़े से यह मिक्स देख सकते हैं तर्बूस कोटर मेलन इस बूती हमारी मज़ेदार सी तयार है यह कॉमेल उपर से आप चाहें तो को स्प्रिंटर करने इस तरह से कर्णा है जलए गते हैं और्ब करने प्मौस कर दो किना एक हैं अो भात्वने हैं अच्पश फाम्मौस